अप्डियूस करेंगत्य आपको उपन कनना है इस प्रोग्राम में रॉपन कनना है और कि और उस्टानी प्रोग्राम आपकोटरण कर सकते हैं कि युज में इता बना चिए फमीब गोई को बर्लब सक्ट्राइम कि एक छाष्ट युद्म हाले करते हो तो इस प्रोग्राम के आपको की बना के उपन कर सकते हूं तो चले गाइस आपको चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब करते हैं तो सब्सक्राइब करते हैं तो सब्सक्राइब करते हैं तो सब्सक्राइब आपको जाते हैं सर्च में कि वहां से आपको प्रोग्राम का नाम लिखते हैं जिस प्रोग्राम को उपन करना है इस प्रोग्राम का वहां सब्सक्राइब करते हैं लेकिन आ बारे में बताँगा कि जीस statement आपको open करना है इस program कि आपकोTr jogakt कि बणा कि वहाँ साइब को डायरेक्ट open कर सकते हो व्हासक्ट में आने के कुई ज़रूरत नहीं है वहाँ साइब माउस से की उपन करने की कोई ज़रूरत नहीं वहाँ वहाँ आपको start में आने की कुई जरुरवन नहीं वहाँ आपको mouse के उपन करने की कुई जरुरवन नहीं वहाँ आपको keyboard से shortcut key press करके वहाँ आपको direct program उपन कर सकते हूँ तो चले काइस वहाँ देख सकते हैं कि मारा desktop में eInnotepad और वहाँ हैं MS Word का program है तो इसका में shortcut key बना के वहाँ से में step by step बदाऊंगा तो इस video को पुरा दिखे तो वहाँ आप देख सकते हैं कि हमारा एक notepad ही और वहाँ से मारा MS Word है तो चले जो कि आपको mouse से open करना है तो वहाँ से डबल T को प्रेस कर देते तो वहाँ से program open हो जाएंगे तो चले वहाँ से notepad को open कर दिटा हूँ तो वहाँ देख सकते हैं कि हमने mouse से double click कर दिया तो वहाँ आपन हो गया है लेकिन हमें keyboard से open करना है तो वहाँ से आपको shortcut की बनाना पड़ेगा है तो चले कैसे बनाते हैं तो सबसे पहले वहाँ सापको right side click कर देना है और right side click करने के बाद वहाँ shortcut की option में को मिल जा पड़े उसमें आपको click कर देना है और click करने के बाद वहाँ से माउस से key press कर देना है जो प्याद कोई से क्रीप की प्रेश करोगे तो व्यसक्त को shortcut की Direct वहां से बन जाएंग्गे तो चले वाहसे मीको प्रorta से a Press कर देता हूँ वहां देख सकते है कि मेंन तो वहाँ देख सकते किमारा डी का जो shortcut की तहाँ बन गए तो व्यसे आपको shortcut जो रखना है वास आपी रख सकते हो चले वास में एरत देता हो आपको समझाना के लिए तो वाँ देख सकते किमारा बन गए तो चले वहां से में एप्लाइश पर क्लिक करने के बाद के वहां पर क्लिक रखनाए तो वाँ देख सकते किमारा shortcut की बन गए तो चले वास में कीपर से सब्सक्राइब कर सकते हैं कि वहां से आपको माउस की जरूरत नहीं वहां सब्सक्राइब कोई जरूरत नहीं कि वहां से दूसरा को मारा है । सब्सक्राइब कर दिता है नियुक्त अइस आपको जना के प्रॉपर्ट की में और प्रॉपर्टे को प्रेस कर दिना है जो पिया आपको shortcut की बना रहा है इसकी वहास आपको press कर दिना है तो चले वहास में B को press कर दिया हूँ तो वहाँ आप देख सकते हैं कि वहाँ ने B को press कर दिया हूँ तो वहाँ मारा shortcut की बन गए control plus alter plus B तो वैसे आपको जो पिया आपको shortcut की बना रहा है इसकी वास आपको प्रेस कर दिया है तो चले वास में बी को प्रेस कर दिया है और बी को प्रेस करने के बाद चले वास में OK पे क्लिक कर दिता हूँ तो वहाँ देख सकते हैं कि मारा Ctrl प्लस अल्टर बी स्वर्टकट की बन गए है तो चले वास में क्लिक कर दिता हूँ तो वहां आप देख सकते हैं कि मैंने कंट्रोल अल्टर प्लस भी कर दिया तो वहां देख सकते हैं कि हमारा MS Word उपन हो रहा है तो वैसे आपको डायरेक्ट टीबोर से प्रोग्राम को उपन कर सकते हूँ आपको वहां से आपको स्टाट में और प्रोग्राम में जाने की कोई जरूरत नहीं है वहां से आपको स्टाट की बना के प्रोग्राम उपन कर सकते हैं तो वहां देख सकते हैं कि हमारा MS Word उपन हो रहा है तो वैसे आपको कीबोर से स्टाट की बना के डायरेक्ट उपन कर सकते हूँ आपको माउस से कोई माउस से को तो यह वात पुण्टरें यह द्वार कर सकते हो इन तुद्सूर्ट को बिकाना इक करना है दो पुड़ कर सकते हो तरो आपको क्लोछे को ना है और बेसके अपने के बाद घुलिक करने के बाद आपको पिलीक कभी नहीं सूर्ट की वहां से मैंने अटा दिया तो इसंब प्रोग्राम में आपको रना के बाहरे की भुटर चोलिकि इतना ही यह वीडियो आपको उच्छ लगी तो ऑप कि दो